हेलो फ्रेंड्स, मैं Rachna Amarnath HappyLiterature channel में आपका स्वागत करती हूँ। So friends, in this video I am going to talk about a play written by John Osborne, Look Back In Anger. तो बेसिकली हम ऑथर के बारे में डिस्कस करेंगे, समरी डिस्कस करेंगे, फिर कैरेक्टर्स के बारे में, थीम्स और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना ना भूले, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First let us talk about author. John Osborne was an English playwright, screenwriter and actor known for writing prose that characterized established social and political norms. Then Look Back in Anger is one of his best known work. Osborne was one of the first writers to address Britain's purpose in the post-imperial age. In a productive life of more than 40 years, Osborne explored many themes and genre, writing for stage, film and television. His notable works include Look Back in Anger, The Entertainer and Inadmissible Evidence. Let's start with the summary now. Look Back in Anger is a story of young wife and husband, Alison and Jimmy Potter. Alison wife है, Jimmy Potter husband. Alison traditional upper class family से बिलोंग करती है और जिमी जो है वो हाईली एजुकेटेड है और वर्किंग क्लास से बिलोंग करता है। ये दोनों ही जिमी के फ्रेंड क्लिफ लुइस के साथ उसके घर में रहते हैं। तो प्ले के फर्स्ट एक्ट में बहुत सारे सीन में जिमी का गुस्सा दिखाया गया है। उससे ये पता चलता है कि वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से वाला आदमी है। उसे अपर कास्ट लोगों से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। उसके अकॉर्डिंग अपर कास्ट लोग ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करते, तो उसे ट्रू ह्यूमन इमोशंस के बारे में नहीं पता, जिसमें एलिसन भी आती है। एलिसन को भी ट्रू ह्यूमन इमोशंस के बारे में नहीं पता है, सफरिंग के बारे में नहीं पता कि सफरिंग एक्चुअली में क्या होता है। तो इसीलिए वो अपर कास्ट लोगों से चिढ़ता था। तो सीन की शुरुआत होती है संडे मॉर्निंग को, जहाँ पे एलिसन जो है वो कपड़े आयन कर रही होती है और जिमी और क्लिफ एक साथ बैठ के न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। तो ये डल से मॉर्निंग को क्लिफ जो है वो चीयर अप करने की कोशिश करता है, तो जिमी के साथ में वो ऐसे ही फाइट करना शुरू करता है, मतलब ऐसे झूठा ही फाइट, प्लेफुल फाइट करना शुरू करता है। तो ये दोनों ही लड़ते लड़ते आयरन बोर्ड पे जाके गिरते हैं, जहाँ पर एलिसन जो है आयरन करती होती है कपड़ा। तो उस वजह से एलिसन के आर्म पर जल जाता है। जिमी उसे देखकर सॉरी भी बोलता है, लेकिन एलिसन उसे बहुत ज़्यादा चिल्लाती है और उसे वहाँ से चले जाने को कहती है और जिमी वहाँ से चला जाता है। फिर क्लिफ एलिसन को हेल्प करता है उसके बर्न को ट्रीट करने में, और एलिसन यहाँ पर क्लिफ को ये बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, लेकिन वो अभी तक जिमी को बताई नहीं है। फिर क्लिफ एलिसन को कंसोल करता है, उसे कहता है कि जिमी उसे बहुत प्यार करता है, तुम ज़्यादा टेंशन मत लो, जब उसे पता चलेगा कि तुम प्रेग्नेंट हो वो बहुत ज़्यादा खुश होगा। और इसी बीच जिमी वापस से अंदर आता है। फिर एलिसन और जिमी कुछ अच्छे टाइम स्पेंड करते हैं, एक दूसरे के साथ हंसते बोलते रहते हैं। थोड़ी देर बाद क्लिफ अंदर आता है और वो कहता है कि एलिसन की फ्रेंड हेलिना का फ़ोन है, और ये सुनकर जिमी को बहुत गुस्सा आता है। हेलिना चार्ल्स एलिसन की अपर क्लास फ्रेंड है और जिमी को वो बिल्कुल पसंद नहीं है क्योंकि वो अपर क्लास सोसाइटी से बिलोंग करती है। एलिसन फ़ोन अटेंड करने जाती है, फिर वो जिमी को आके बताती है कि हेलिना उन लोग के साथ रहने आने वाली है। इस पर जिमी बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और वो गुस्से में ये बोलता है कि काश तुम प्रेग्नेंट हो और तुम्हारा बेबी जो है वो मर जाए, ताकि तुम्हें एक्चुअल में सफरिंग क्या होता है वो एक्सपीरियंस हो। ये सुनकर एलिसन बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाती है और बिल्कुल रिस्पॉन्ड नहीं कर पाती है जिमी के स्टेटमेंट पर। दो वीक पास हो जाता है, हेलिना अभी भी उनके साथ उनके फ्लैट में रहती है। एलिसन हेलिना को सारी बातें बताती है कि जिमी उसके साथ कैसे बिहेव करता है, उसे कैसे ट्रीट करता है, ये सारी बातें हेलिना को बता देती है वो। फिर एक रात डिनर के टाइम पर एलिसन और हेलिना जिमी को ये अनाउंस करते हैं कि वो लोग नेक्स्ट डे चर्च साथ में जाने वाले हैं। तो ये सुनकर जिमी फिर से बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। उसे ये लगने लगता है कि हेलिना जो है एलिसन को उससे दूर कर देगी और फिर से जिमी वही ह्यूमन सफरिंग के बारे में, लो क्लास लोगों के बारे में बात करने लगता है कि तुम लोग को नहीं पता कि एक्चुअल में सफरिंग क्या होता है, मैंने अपने लाइफ में क्या क्या चीज़ें झेला है, मैंने क्या क्या सफ़र किया है, ये तुम लोग कभी नहीं समझ पाओगे। वो ये सारी बातें फिर से बोलने लगता है। फिर हेलिना ने एलिसन को बोला कि मैंने तुम्हारे फादर को तुम्हारे मैरिज के बारे में बता दिया कि तुम्हारी शादी कैसे चल रही है और वो जल्द ही तुम्हें लेने आने वाले हैं। नेक्स्ट डे एलिसन के फादर कर्नल रेडफर्न आते हैं एलिसन को ले जाने के लिए और उस वक्त जेमी जो है अपने फ्रेंड की मदर के पास रहता है और उसी बीच उसके फादर उसको वहाँ से लेके चले जाते हैं। एलिसन जाने से पहले क्लिफ को एक लेटर देती है और वो कहती है कि इसे वो जिमी को दे दे। अब एलिसन के जाने के बाद क्लिफ और हेलिना साथ में बैठ के ये सोचते हैं कि जब जिमी वापस आएगा तो उसका क्या रिएक्शन रहेगा, लेकिन यहाँ पे क्लिफ को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं रहता उसका रिएक्शन जानने के लिए, इस, इसलिए एलिसन का लेटर हेलिना को देकर वो वहाँ से चला जाता है। अब जिमी जब वापस आता है उसे पहले से पता रहता है कि एलिसन वहाँ से चली जाती है क्योंकि वो उसके फादर के कार को देखता है। फिर हेलिना जिमी को वो लेटर देती है और कहती है कि तुम्हें और भी बहुत सारी चीज़ें जानना बाकी है, एलिसन प्रेग्नेंट है। इतना सुनने के बाद जिमी बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है, वो चीज़ों को तोड़ने फोड़ने लगता है। इस पर हेलिना उसे बहुत ज़ोर से एक थप्पड़ मारती है और इसी बीच ये दोनों एक दूसरे को पैशनेटली किस करने लग जाते हैं, हेलिना और जिमी। फिर कुछ महीने पास होते हैं, सीन में दिखाते हैं कि जिमी और क्लिफ दोनों एक साथ बैठ के न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, कुछ डिस्कशन करते हैं और क्लिफ जिमी को बोलता है कि वो प्लान कर रहा है कि वो कहीं बाहर जाएगा। फिर इतना बोल के क्लिफ वहां से चला जाता है। फिर जिमी और हेलिना एक दूसरे के साथ रोमांटिक वर्ड्स एक्सचेंज करते हैं और ये लोग भी बाहर जाने का प्लान करते ही रहते हैं कि उस बीच एलिसन वहां पर आ जाती है। एलिसन को देख के जिमी वहां से चला जाता है। फिर एलिसन हेलिना से अपोलोजाइज करती है कि उसे वहां पर नहीं आना चाहिए था, लेकिन हेलिना उसे समझाती है कि उसकी कोई गलती नहीं है, उसे सॉरी बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, इनफैक्ट उसकी खुद की गलती है। जेमी और एलिसन के बीच में जो भी प्रॉब्लम हुआ उसके लिए हेलिना खुद को रिस्पॉन्सिबल मानने लग गई है। फिर हेलिना को ये भी पता चलता है कि एलिसन का मिसकैरेज हो गया, उसके वजह से वो और ज़्यादा एम्बेरस्ड होती है और वो ये अनाउंस करती है कि अब वो यहाँ से चली जाएगी। फिर हेलिना जाते हुए जिमी को बताकर जाती है एलिसन के मिसकैरेज के बारे में। जिमी यहाँ पर रिएक्ट नहीं कर पाता, वो एलिसन के पास जाता है, एलिसन उससे पकड़ के बहुत रोने लगती है और वो जिमी से कहने लगती है कि बेबी के लॉस के बाद ही उसे पता चला कि इमोशंस क्या होता है, सफरिंग क्या होता है, और इस पर वो अपोलोजाइज करने लगती है जिमी से। और यहाँ पे प्ले की एंडिंग होती है।
तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। तो पहला क्वेश्चन है, what is the significance of the title of the play Look Back In Anger? तो इंट्रोडक्शन सारे आंसर्स के सेम रहेंगे, तो सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन में मैं इंट्रोडक्शन आपको बता रही हूँ और आपको फिर सेम इंट्रोडक्शन सारे क्वेश्चंस में लिखना है। Look Back In Anger is a play written by John Osborne in 1956. He belonged to the generation of angry young men like John Wayne or Kingsley Amis, who wrote about the disaffection of low classes to establishment in the middle of the 20th century. तो ऑसबॉर्न उस जनरेशन से बिलोंग करते हैं जब किंग्सले जैसे राइटर्स, जॉन वेन जैसे राइटर्स एंग्री यंग मैन के ऊपर लिखते थे। मतलब कि जो सेंट्रल कैरेक्टर होते थे, जो प्रोटैगनिस्ट होते थे, उनका जो करिश्मा था, उनका हीरोइक एटीट्यूड नहीं कि बहुत ही स्मार्ट दिख रहे हैं, हैंडसम दिख रहे हैं, बहुत ही चार्मिंग है, ये सब उनका एटीट्यूड नहीं रहता था, बल्कि जो एंग्री एटीट्यूड रहता उसके वजह से वो फेमस होते थे। गुस्सैल, अनसेटिस्फाइड, अनसक्सेसफुल, ऐसे टाइप के जो प्रोटैगनिस्ट थे उनका ज़्यादा डिमांड था, या ये कह लो कि ट्रेंड था। तो इस ट्रेंड को क्या कहा जाता था? Angry young man. Look Back in Anger is the representative playwright of this literary movement. The title reflects the discontent of Jimmy, the main character, about his way of life. Jimmy जो था अपने लाइफ से सेटिस्फाइड नहीं था। John Osborne was inspired by his own experience to write this play. So the question is the significance of the title of the play Look Back in Anger. तो हमको यहाँ पे ये प्रूव करना है कि टाइटल कैसे जस्टिफाई करता है प्ले को, या फिर टाइटल कितना रेलिवेंट है। तो स्टोरी जानने के बाद ये क्लियर है कि जो टाइटल है लुक बैक इन एंगर वो एकदम ही रेलिवेंट है। पहले तो इसमें बहुत ज़्यादा एंगर दिखाया गया है प्रोटैगनिस्ट का, और साथ ही साथ इसमें जो लिखा है look back in anger, look back means तो पास्ट के बारे में। तो जिमी अपने पास्ट को बार बार याद करके गुस्सा होता है, डिससेटिस्फाइड रहता है अपने पास्ट को लेकर। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि जो टाइटल है वो रेलिवेंट है। तो टाइटल दो चीज़ को इंडिकेट करता है, एक तो पास्ट को इंडिकेट करता है, जो जिमी का पास्ट है उसे इंडिकेट करता है, लुक बैक मतलब पास्ट, और एंगर, अपने पास्ट से डिससेटिस्फाइड होना, अपने पास्ट से गुस्सा रहना, एंगर में रहना। तो ये टाइटल ये दो चीज़ को हाईलाइट कर रहा है। The title of the drama Look Back in Anger received an overwhelming response from the audience when it was first produced. तो ऑडियंस ने इस टाइटल को बहुत ईजिली एक्सेप्ट किया, इनफैक्ट अच्छा लगा उनको ये title. It appeal to the audience because of the realistic subject matter. जो मैटर था इसमें, जो, जो स्टोरी है वो ऑडियंस को बहुत ज़्यादा रिलेटेबल लगा। Through the character of the protagonist, Osborne revealed his feeling for the contemporary scene and the frustration and the temperament of the post-war Britain found expression through the speeches of Jimmy. तो पोस्ट वॉर के जो यूथ थे उनका जो फ्रस्ट्रेशन था, जो एंगर था, वो जिमी के कैरेक्टर से दिखाई देता था। The title captures the sense of frustration and disillusionment felt by the play's main character Jimmy Potter and the generation he represent. तो टाइटल क्या रिप्रेजेंट करता है? जो मेन कैरेक्टर है जिमी पॉटर, उसका फ्रस्ट्रेशन रिप्रेजेंट करता है, उसका एंगर, उसका डिसइल्यूजनमेंट और साथ ही साथ उस जनरेशन के जितने यूथ है उनका frustration. This play is considered a classic of the angry young man movement in British drama. The play is set in post-war England and Jimmy is working class man who feels trapped by his circumstances. He is angry about the inequalities and injustice he sees around him and he is frustrated by his own lack of opportunities. उसके पास जॉब नहीं था, उसका जितना क्वालिफिकेशन था उसके हिसाब से वो बहुत ही लो ग्रेड का काम करता था, वो स्वीट के शॉप में बैठता था। Jimmy's anger is directed at his wife Alison and his best friend Cliff, as well as at the social and political systems that he believes have failed him and his peers. Probably there is another way of dividing the title into two themes. इस टाइटल को दो थीम्स में भी डिवाइड कर सकते हैं, the action of looking back and emotion of anger. If we consider the first theme, that is looking back, then immediately the question arises of what to be looked back. किस चीज को पीछे देखना है। Osborne here points to see the numerous areas of public and private life that are hidden to reason but are full of emotions. By looking back, he wants us to see the period before he wrote the play, that is the war years and the post-war period. When Jimmy, the protagonist, looks back, he is full of resentment and anger against the older social system. तो जब जिमी पीछे देखता है, मतलब अपने पास्ट में देखता है, तो उसको पुराने सोशल सिस्टम पर गुस्सा आता है, अपने कंडीशन पे गुस्सा आता है, जो उसने फेस किया था पास्ट में, वो सारी चीज़ों को रिकॉल कर कर उसको गुस्सा आता है। और फिर एलिसन की बात करें जो कि फीमेल प्रोटैगनिस्ट है, अगर वो पीछे देखती है तो उसको भी अपना पास्ट दिखाई देता है, जहाँ पर वो जिमी के साथ रहती है, उसका डिवोर्स होता है, जिमी के साथ उसका जो झगड़ा हुआ है, वो सारी बातें उसे याद आती है। Alison, the female protagonist, is also looking back in her past. Now she has divorced and she looks back in her married life with a sense of regret. अब जिमी से उसका डिवोर्स हो चुका है, उसके बाद जब वो अपने पास्ट को याद करती है तो उसे पछतावा होता है। She recalls the time spent with Cliff and Helena. अब ये जो कोट है वो बुक से लिया गया है। इस कोट से पता चलता है कि एलिसन जो अपने पास्ट को याद करके रिग्रेट फील कर रही है, उसे बुरा फील हो रहा है। तो इसे एग्जाम में जरूर लिखना। कोट ये है, I keep looking back as far as I remember and I can't think what it was to feel young, really young. Considering the second theme, second theme क्या है? एंगर। पहला थीम क्या था? लुक बैक, पास्ट में देखना। Jimmy is symbolized as angry man. When he was 10 years old, he watched his idealist father died due to complication of his wounds for a year during his fight for democracy. So he lashes out his anger on everyone due to his helplessness and his vulnerability. His anger seems to be deep-rooted. He recalls the experience with bitterness and says that every time he sat near his father's bed and listened to the talks, he had to fight back his tears. The title Look Back in Anger suggests that Jimmy's anger is rooted in the past, in the experiences and injustices that have shaped his life. It also suggests that there is a sense of regret and sadness mixed in with the anger, and if Jimmy is looking back at what might have been if things had been different. Now let's see the conclusion. Overall, the title Look Back in Anger captures the play's themes of frustration, disillusionment, and the search for meaning in a rapid changing world. It is a powerful and evocative title that has come to represent an entire generation's sense of anger and disappointment. The next question is, discuss Look Back in Anger in the context of the Angry Young Man. तो एंग्री यंग मैन का एक ट्रेंड चला था जहाँ पे सारे राइटर्स जो हैं एंग्री यंग मैन का थीम लेकर अपने प्ले को लिखते थे, जहाँ जो प्रोटैगनिस्ट है वो कोई नोबल फैमिली से नहीं, एक आम इंसान रहता है, वर्किंग क्लास से बिलोंग करता है, जिसका फ्रस्ट्रेशन दिखाते हैं, गुस्सा दिखाते हैं, उसका कोई चार्म नहीं रहता कि बहुत हैंडसम है, बहुत क्यूट दिख रहा है, ऐसा कुछ नहीं, बल्कि वो फ्रस्ट्रेटेड है, बहुत गुस्से वाला है, बहुत सैड है, उसका सर्कमस्टेंसेस अच्छा नहीं है, इस टाइप की चीज़ें दिखाते हैं। तो इससे क्या होता है, ऑडियंस जो है वो उससे रिलेट कर पाते हैं। जो प्रोटैगनिस्ट होता है, जो हीरो होता है, उससे ऑडियंस अपने आप को रिलेट कर पाते हैं, क्योंकि वो रियलिस्टिक चीज़ें होती है, मतलब कॉमन चीज़ें जो आम इंसान के लाइफ में होती रहती है। तो इस तरीके के जब कैरेक्टर का ट्रेंड चला था तो उस ट्रेंड को the angry young man tradition और मूवमेंट कह सकते हैं। तो ये नोट्स बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, इसको सीधे पढ़ के ही समझ में आ जाएगा, इसको एक्स्ट्रा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। चलिए देखते हैं। The play is often cited as a defining work of the angry young man movement that emerged in post-war Britain. The Angry Young Men were a group of writers and artists who were disillusioned with the social, political and economic condition in Britain after World War II. तो ये थीम को कौन फॉलो करता था? वो ग्रुप ऑफ आर्टिस्ट और राइटर जो कि डिसइल्यूजन थे। डिसइल्यूजन मीन्स डिसअपॉइंट थे सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंडीशन से जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद ब्रिटेन में था। They felt that the old order with its emphasis on class and tradition was no longer relevant and that a new kind of society was needed. तो ये जो राइटर्स थे, आर्टिस्ट थे, जिन जो एंग्री यंग मैन मूवमेंट में इन्वॉल्व थे, उनको लगने लगा कि सोसाइटी का जो रिक्वायरमेंट है, जो नीड है, वो बदल चुका है। ऑडियंस का डिमांड भी जो है वो बदल चुका है। अब उनको नोबल्स लोगों को नहीं देखना है, रॉयल लोगों को नहीं देखना है। The angry young men expressed their anger and frustration through their works, which often featured anti-establishment themes, social criticism and working class protagonist. तो सोसाइटी का क्या डिमांड था?
वो चीज़ देखना, वो चीज़ पढ़ना जो आम सोसाइटी में एक्चुअली में होता है, मतलब जो कॉमन सोसाइटी में एक्चुअली में होता है, रियल हो। तो फ्रेंड्स, इस आंसर में मैंने इंट्रोडक्शन नहीं दिया है, तो इंट्रोडक्शन आपको जो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है वही लिखना है और इंट्रोडक्शन जरूर लिखना है। Now let's see the next point. Look Back In Anger is a classic example of angry young man movement. A play tells the story of Jimmy Porter, a working class man who is frustrated with his life and his social status. Jimmy is angry at the world and expresses his rage through his relationship with his wife Alison and his best friend Cliff. Rage means anger. The play features themes of class conflict, disillusionment and social alienation of all which were central concern of the angry young man. तो angry young man के कैरेक्टर में क्या सेंट्रल थीम रहता है कि वो क्लास कॉन्फ्लिक्ट में रहता है, मतलब उसको अपर क्लास लोअर क्लास ये जो डिस्क्रिमिनेशन है वो पसंद नहीं आता। फिर डिसइल्यूजनमेंट, वो डिसअपॉइंट रहता है। फिर सोशल एलिनेशन, मतलब सोसाइटी से अलग खुद को फील करना, अकेला फील करना, ये सारे जो हैं एंग्री यंग मैन की कैरेक्टरिस्टिक है जिसके वजह से वो हमेशा गुस्से में रहता है। Jimmy Porter represents a culture that suffered longing for the past glory. Porter is often considered to be the literature's inspiration example of the angry young man. Jimmy is angry at the social and political structures that he believes has kept him away from achieving his dream and aspiration. He directs his anger towards his friend and most notably his wife Alison. Jimmy's rage and anger is his expression of pent-up emotion and his need for life in the world which has become uninteresting. This anger became a symbol of the rebellion against the political and social malaise of British culture. His anger is destructive to those around him.
तो ये जो
प्ले है Look Back In Anger एक तरीके से ब्रिटिश का जो ट्रेडिशनल थिएटर था उसको चैलेंज किया था, मतलब जो ट्रेडिशनल थीम्स थे उसे चैलेंज किया था, जहाँ पे पहले बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज यूज़ करते थे और जो हीरो थे वो बहुत ही अच्छे बैकग्राउंड से आते थे, नोबल बैकग्राउंड से आते थे। तो जॉन ऑसबर्न ने इस प्ले के थ्रू ये सारे ट्रेडिशन को ब्रेक किया। उन्होंने इस प्ले में रफ लैंग्वेज, जिसे हम रॉ लैंग्वेज बोलते हैं, वल्गर लैंग्वेज, ऐसे लैंग्वेज को यूज़ किया है। फिर प्रोटैगनिस्ट को भी वर्किंग क्लास से लिया है, सेक्स जैसे टॉपिक को भी बोल्डली रिप्रेजेंट किया है। ये सारे जो फीचर्स हैं वो ये न्यू मूवमेंट जो था एंग्री यंग मैन मूवमेंट उससे रिलेट करता है। Now let's see the conclusion. Look Back in Anger is an important work in the context of Angry Young Man movement. The play's theme of social alienation, class conflict and disillusionment with the status quo were shared by many writers and artists of the time. The play's success helped to establish the Angry Young Man as an important cultural movement in post-war Britain, and it remains an influential work of British theatre to this time. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करूंगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। बाय।